Guys, welcome back to our YouTube channel Yoneek Classes. तो जैसे कि आप सभी को पता है कि Yoneek Classes आप सभी को SOSE से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है तुरंत ही आपको प्रोवाइड कर देता है, जैसे ही उसको पता चलता है। ठीक है, यानी कि जैसे ही हमें पता चला कि SOSE में इतनी बिग अपडेट आई है, तो मेरा फ़र्ज़ यही था कि बिना कुछ सोचे समझे आप सभी को इन्फॉर्म करना। हो सकता है इस समय कुछ बच्चे जो हैं अपने स्कूल में गए हों, कुछ बच्चे जो हैं पीवीए का जो भी उनका राउंड टू था वो देने गए हों, तो कुछ भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। बट मेरा काम है आप सभी के साथ ये जो इन्फॉर्मेशन है शेयर करना। तो जल्द से जल्द अपने सभी फ्रेंड्स में इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि उनको भी पता चल जाए इतनी बड़ी जो न्यूज़ आई है। अ, सबको इंतज़ार था कि रिज़ल्ट कब आएगा, SOSE का जो रिज़ल्ट है वो और भी रिज़ल्ट आए हैं, कौन-कौन से रिज़ल्ट आए हैं वही आज बात करने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखो, ये मैं एडुटेल की वेबसाइट पे आई हूँ। यहाँ से हम ओपन करेंगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर को, ये रहा। अ, मैं इसको ओपन कर देती हूँ। इसके बाद देखो, इसके बाद जो है या तो आप क्या कर सकते हो, लॉगिन पे जा सकते हो डायरेक्ट और आप इंफॉर्मेशन पा सकते हो, या फिर आप देख सकते हो, देखो तेरह है ये तारीख और इसी टाइम पर मैं बना रही हूँ वीडियो आज के दिन ही। तो लॉगिन कर सकते हो, डायरेक्ट जा सकते हो, या फिर हम क्या कर सकते हैं, हम नीचे की तरफ जाएंगे और जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो यहाँ पर हमें मिल जाती है। ठीक है, कई बार यहाँ पर नहीं मिलती है, इसलिए जो है लॉगिन पे जाना पड़ता है। अब देखो इसमें क्या बता रखा है, किस किस का रिजल्ट आया है और कैसे चेक करना है, मैं आप सभी को इन्फॉर्म करती हूँ। देखो, जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने ह्यूमैनिटीज़ का जो राउंड वन है वो क्लियर कर लिया है ए SOSE में, तो वो राउंड टू के लिए अपना जो एडमिट कार्ड है उसको डाउनलोड कर सकता है और उसके इंस्ट्रक्शंस को केयरफुली आपको जो है चेक करना है, ये ना हो कभी डेट निकल जाए और राउंड टू ना हो पाए। समझ गए। अब देखो यहाँ पर मेन चीज़ ये है कि बच्चे पूछते हैं कि यार राउंड वन में जो मार्क्स आए वो हमें शो होंगे, हम अगर फेल हो गए हैं तो वो शो होगा। तो मैं आपको बता दूं राउंड वन का कोई रिजल्ट शो नहीं होता है। अब राउंड वन जो है, अ, उसका रिजल्ट शो ना होकर डायरेक्ट आपको एडमिट कार्ड मिलता है, जिसका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाता है वो बच्चा पास हो जाता है और उनके पास मैसेज भी आ जाता है। अब देखो इसी तरीके से एक और इन्फॉर्मेशन आई है, high and twenty first century skill का जो आपका राउंड वन है, यानी कि स्टेज नंबर वन जो है वो जिसने क्वालिफाई कर लिया है वो बच्चा राउंड टू के लिए प्रेपरेशन कर सकता है। अ, उसके लिए उसको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना पड़ेगा, वहीं पर जितने जो हैं, अ, इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको रीड करने पड़ेंगे, वो आपको समझने पड़ेंगे। तो ये मैंने इन्फॉर्मेशन दी है। और पीवीए का तो हो ही गया है और अब मेरे ख्याल से एक दो और रह गया पीवीए का, जिन बच्चों का वो कर सकता है वहाँ से। इसके साथ आपको क्या करना है कि आपको जो है सिंपली इसमें जाना है। ठीक है, ये जो doctor B R Ambedkar school है इसमें जब जाएंगे तो इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जब आप लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके से आती है, इंफॉर्मेशन भी शो होती है यहाँ पर आपकी।
जो भी चीज़ें आई हुई हैं देख सकते हैं आप, इसी तरीके से बता रखा है इन्होंने भी। अभी तक केवल पीवीए का, ह्यूमैनिटीज़ का और high and twenty first century skill का ही आपका एडमिट कार्ड आया है। आप सभी को बता दूं इनमें INTERVIEW होगा, तो INTERVIEW किस तरीके से होता है उसकी मैंने ऑलरेडी जो है एक मॉक डाला है INTERVIEW को लेकर, तो उसको देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी चीज़ें उसमें मैंने बताई हैं, ठीक है। एक रोल प्ले करके दिखाया है जिससे आपको समझ में आएगा किस तरीके से वहाँ पर INTERVIEW होता है और किस टाइप से क्वेश्चन पुट आउट किए जाते हैं। तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी मैं और कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगी। अब देखो यहाँ पर जो है आपको जाना है और यहाँ पर देखना है कि इस तरीके से आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, रजिस्ट्रेशन आईडी फिल करनी है, पासवर्ड फिल करना है, देन आपको वेरिफिकेशन टेक्स्ट जो है वो फिल करना होगा जो यहाँ पर दे रखा होगा। अगर ये समझ नहीं आता तो रिफ्रेश भी कर सकते हो, ठीक है। अब देखो किसी के पास अगर रजिस्ट्रेशन आईडी नहीं है, पासवर्ड नहीं है, तो एक तो तरीका ये है कि मैसेज जो है इनबॉक्स जो है उसमें जाओ और वहाँ पर जाकर आपके पास जिस दिन आपने फॉर्म फिल किया होगा SOSE ने मैसेज भेज रखा है, ईमेल भी कर रखा है, ठीक है, उस पर जाकर देख सकते हो। अगर वो भी नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर आप सभी फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर सकते हो या फिर फॉरगॉट जो है रजिस्ट्रेशन आईडी पे क्लिक कर सकते हो। तो उसके बाद कुछ प्रोसेस होता है, तो फिर वो आपको जो है आपका न्यू पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन आईडी बता देते हैं। तो मेरे ख्याल से ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आप सभी के लिए, और जो भी वीडियोज़ है वो आती रहेंगी Yoneek Classes पर। और sose yoneekians जो है उस चैनल पर विजिट करके देखना, उस पर भी आप सभी के लिए तैयारी करवाई जाती है, तो उसको भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट जो भी वीडियो की। Telegram group को ज्वाइन कर लो और इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट करके बताओ कैसी लगी। Thank you for watching this video.